नमस्ते बच्चों, इस वीडियो में हम जोड और घटाओं से सम्बंदित प्रश्न पहेलिया बनाना सीखेंगे आज गैफी बहुत खुश है, क्यूंकि वह आज मेला गुमने जाने वाली है मेले में जाकर गैफी ने देखा कि वहाँ पर बहुत सारे खेल है खेलने के लिए गैफी सबसे पहले एक जादूई खेल खेलने के लिए गई उस जादूई खेल में चिट्थी में लिखी पहेली को हल करना था पहेली हल करते ही जीतने वाले को एक इनाम भी मिलता था चित्र से जुड़ी एक प्रश्न पहेली को लिखना है चिठी में पहला चित्र ये है यहां एक डिबे में 15 टॉफी हैं और दूसरे डिबे में 26 ग्याफी सोचने लगी कुछ तेज सोचने के बाद उसने उस खाली जगा में लिखना शुरू किया यहां एक डिबे में 15 टॉफी हैं और दूसरे डिबे में 26 तो दोनों डिबे में कुल मिलाकर कितनी टॉफी हैं? ग्याफी ने यहां जोड का सवाल बनाया है जोड के सवाल बनाने के लिए हम कुल वस्तूओं की संख्या जैसे शब्द का प्रयोग करते हैं ग्याफी की पहेली बिलकुल सही थी सही पहेली लिखने पर उसे 15 टॉफी और 26 टॉफी वाले दो डिबे इनाम में मिले टॉफी के डिबे मिलने पर ग्याफी बहुत खुश हो गई बच्चों क्या आप इस पहेली से कोई और प्रेश्न पहेली बना सकते हैं? शाबबाश यहां एक डिबे में 15 टॉफी है और दूसरे डिबे में 26 एक डिबे में दूसरी डिबे से कितनी ज्यादा टॉफी है? हम इस तरह इस पहेली से घटाव का प्रश्ण बना सकते हैं हम घटाव का प्रश्ण बनाने के लिए कितनी ज्यादा, कितना अंतर जैसे शब्दों का प्रयोग करते हैं ग्याफी को उसकी दूसरी चिठी मिले उस चिठी में बना हुआ दूसरा चितर ये है एक गुलदस्ते में 35 फूल है और दूसरे गुलदस्ते में 25 ग्याफी ने कुछ तेज सोचा और फिर लिखना शुरू किया एक गुलदस्ते में 35 फूल है और दूसरे गुलदस्ते में 25 तो दोनों गुलदस्तों के फूलों में कितना अंतर है? बच्चों अब आपकी बारी है ग्याफी की तरह इस चित्र को देखकर प्रश्न पहेली बनाने की सोनू के पास 20 कंचे हैं और राम के पास 16 कंचे हैं इस पहेली से प्रश्न पहेली बनाकर अपने दोस्तों और परिवार के साथ साजा करें बच्चों इस वीडियो में हमने जोड और घटाव से सम्बंधित प्रश्न पहेलिया बनाना सीखा